Hi everyone, welcome back to my channel Mindsutra. आज मैं बात करूंगी how to move on, how to leave your past in the past. तो कई बार हम अपने पास्ट में इतना अटक जाते हैं कि हमें आगे बढ़ने में बहुत डिफ़िकल्ट हो, डिफ़िकल्टी होती है और हम अपनी लाइफ को उस हिसाब से नहीं जी पाते जैसे हम जीना चाहते हैं। तो आज मैं प्रैक्टिकल स्टेप्स बताऊंगी जिससे आप आगे बढ़ सकते हैं। पहला है फील द हर्ट। तो जो आप फील कर रहे हैं उसे आप महसूस करिए, उसे दबाइए मत। कई बार हमें जैसे कि गुस्सा, एंगर, हर्ट फील होना, सैड फील होना, ये सब होता है, बट हम उसे दबा के रखते हैं, हम उसे फील नहीं करना चाहते क्योंकि हमें हर्ट होगा उन फीलिंग्स को वापस इन ट्यून लाने में। बट आप ऐसा मत करिए। आपको जो भी फीलिंग हो रही है, गुस्सा आ रहा है, बुरा लग रहा है, रोना आ रहा है, उसे नंब आउट करने की कोशिश मत करिए, मतलब उसे दबाइए मत, आप उसे महसूस करिए। अगर आपको रोना आ रहा है तो आप रोइए, आपको अगर गुस्सा आ रहा है तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं, अगर आपको रिग्रेट या गिल्ट फील हो रहा है तो भी आप उसके बारे में लिखिए, बट उसे दबाइए मत, उसे फील होने दीजिए, वरना वो आपके दिमाग में घूमते रहेगा। तो आप फील करिए आपको जो फील हो रहा है, और उसको आप लिखेंगे तो आपको उसे रिलीज़ करने में भी बहुत हेल्प मिलेगा। इसके लिए आप एक प्रैक्टिकल स्टेप ये ले सकते हैं कि आप अपने करंट सेल्फ, मतलब सपोज अगर आपकी एज 20 साल की है तो आप अपने 30 ईयर ओल्ड सेल्फ को, फ्यूचर वाले आपके वर्जन को एक लेटर लिखिए जो इंसिडेंट हुई है उसके बारे में, और आपको कैसा फील हो रहा है उस लेटर में आप एक्सप्रेस करिए। इससे क्या होगा कि आपको आपके इमोशंस को फील करने में मदद होगी और उसे रिलीज़ करने में भी हेल्प मिलेगी। तो फील करना जो है वो वीकनेस का साइन नहीं है, वो एक स्ट्रॉन्ग बनने का एक प्रैक्टिकल स्टेप है। इमोशंस को फील करिए और उसे लिखिए ताकि आप उसे रिलीज़ भी कर पाएँ। दूसरा पॉइंट है forgive yourself and them. कई बार हम इतना रिग्रेट और गिल्ट में अटक जाते हैं कि हम खुद को माफ़ नहीं कर पाते हैं, बट खुद को माफ़ करना बहुत ज़रूरी है आगे बढ़ने के लिए। हम इंसान हैं और इंसानों से ही गलती होती है, तो अपने आप को फॉरगिव करिए। मैंने इस पर एक डिटेल में वीडियो भी बनाया है, आप चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक। और उन्हें भी फॉरगिव करना बहुत ज़रूरी है अगर इस इंसिडेंट में किसी और की गलती है या सिचुएशन या डेस्टिनी उसके कारण हुआ हो, तो उन्हें भी फॉरगिव करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आप ये ध्यान में रखिए कि जिसकी जितनी मेंटल और इमोशनल कैपेबिलिटी होती है वो उस हिसाब से ही एक्ट करता है। तो अगर उसकी कैपेसिटी इमोशनल और मेंटल ज़्यादा होती तो वो ज़्यादा अच्छे से बिहेव करते हैं, या आप भी, आपकी खुद की भी इमोशनल और मेंटल कैपेसिटी ज़्यादा होती तो आप भी बेटर बिहेव करते उस वक्त, बट वो उस वक्त वैसा नहीं था। तो let go करिए उस चीज़ को और वर्क करिए ताकि आपकी कैपेबिलिटी बढ़े और आगे ऐसा इंसिडेंट रिपीट ना हो। तो फॉरगिव करिए उनको, क्योंकि सब इंसान हैं और इंसानों से ही गलती होती है और उनकी ये मान लीजिए कि उनकी कैपेसिटी नहीं थी बेटर बिहेव करने की। और अगर आपकी गलती है तो अपने आप को भी फॉरगिव करिए और ये भी एक्सेप्ट कर लीजिए कि उस वक्त आपकी कैपेसिटी नहीं थी बट अब है और अब आगे ऐसे नहीं होगा। अगला पॉइंट है रिमूव द मेमोरीज. तो जो भी चीज़ें आपको पुरानी इंसिडेंट की याद दिलाए आप उसे रिमूव करिए। It could be photos, videos, social media सामने वाले का, या ऐसी जगहें हो सकती है जहाँ पे वो इंसिडेंट हुई है, जैसे घर हो सकता है, ऑफिस हो सकता है। तो पॉसिबल हो तो उन्हें रिमूव करिए, बट जैसे घर है, कोई एरिया है फिजिकल, वो आप रिमूव नहीं कर सकते, तो उन जगहों को आप हैप्पी मेमोरीज से रिप्लेस करने की कोशिश करिए ताकि आपको बार बार पास्ट का रिमाइंड ना हो। और जब आप उन उन जगहों को हैप्पी मेमोरीज से रिप्लेस कर सकते हैं बाय डूइंग थिंग्स जो आपको खुशी दे, तो उसको भुलाना इजी हो जाता है कंपैरेटिवली, क्योंकि आप सिर्फ उस जगह को सिर्फ सैड चीज़ों से नहीं, अच्छी चीज़ों से भी एसोसिएट करने लगेंगे। तो कोशिश करिए कि मेमोरीज हटा दें ताकि आप ट्रिगर ना हो, आपको ट्रिगर ना हो पास्ट का बार बार। और जहाँ पे नहीं रिमूव कर सकते उनको अच्छे मेमोरीज से आप रिप्लेस करने की कोशिश करिए। अगला पॉइंट है प्रोग्रेस नॉट डिस्ट्रैक्शन. तो कई बार हम पास्ट से मूव ऑन होने की कोशिश करते हैं बाय डिस्ट्रैक्टिंग आवरसेल्व्स, जैसे कि इन एक्टिविटीज़ के थ्रू, लाइक शॉपिंग हो गया, ईटिंग, पार्टिंग, स्लीपिंग, डेटिंग, प्यार में पड़ना, ये भी एक तरीके का डिस्ट्रैक्शन है। तो इंस्टेड ऑफ आगे बढ़ने की जगह हम टेम्परेरीली अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करते हैं, बट हमें सून रियलाइज होता है कि जैसे ही ये चीज़ें ख़त्म हो जाती है, जैसे कि पार्टी करने चले गए आप, बट जैसे ही वो चीज़ ख़त्म हो जाती है आपको वही फीलिंग्स वापस आ जाते हैं। तो ये टेम्पररी सोल्यूशन है और इससे आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है। तो आपको ऐसे चीज़ पे फोकस करना है जो आपको ग्रो करने में मदद करे। तो इसलिए आपको प्रोग्रेस पे फोकस करना है, डिस्ट्रैक्शन पे नहीं। आप प्रोग्रेस कैसे कर सकते हैं? आप अपने लाइफ में कोई ऐसा मीनिंगफुल प्रोजेक्ट ढूंढिए जो आपको ग्रोथ करने में मदद करे और जो आप, जिसके लिए आप पैशनेट भी हो। मैंने how to find your purpose इस पर एक बहुत डिटेल में वीडियो बनाया है जो इकिगाई के बारे में बात करता है, उसका लिंक आप देख सकते हैं। तो it's very important to find any project that gives you meaning, जो पर्पस दे आपको और आपका पैशन भी फुलफिल करने में मदद करे। बट हो सकता है आपको ये चीज़ इमीडिएटली ना मिले और हम में से सबको कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं चाहिए होता है फुलफिलमेंट के लिए, तो आप छोटी चीज़ें भी कर सकते हैं। तो ऐसी एक्टिविटीज़ ढूंढिए जो जिसे करने में आपको समय कैसे बीतता है पता नहीं चलता और आपकी ग्रोथ भी होती है उसमें। जैसे कि हो सकता है वर्कआउट करना, हो सकता है मेडिटेशन करना, हो सकता है पेंटिंग करना, कोई क्रिएटिव काम करना। तो ऐसी चीज़ें जो आपको, जिसके लिए आप पैशनेट हो या आपको जॉय दे, या फिर आप समय कैसे बीत जाता है उसमें पता नहीं चले और साथ साथ में आपकी ग्रोथ भी हो रही हो उसमें, तो ऐसी एक्टिविटीज़ को ढूंढें और अपने प्रोग्रेस पर फोकस करें, अपने आप को डिस्ट्रैक्ट मत करिए, क्योंकि डिस्ट्रैक्शन एक टेम्प्रेरी सोल्यूशन है, बट जब आप प्रोग्रेस पे फोकस करते हैं तो आपको पास्ट से मूव ऑन करने में मदद मिलती है। और आखिरी पॉइंट है fill yourself with love. तो जब हमारे पास्ट में कुछ ऐसी इंसिडेंट्स होती हैं जो अच्छी ना नहीं हुई हो और हमें मूव ऑन होने में डिफ़िकल्टी हो, तो वो हमारा सेल्फ एस्टीम और सेल्फ वर्थ गिरा सकता है। तो ऐसे में अपने आप को सेल्फ लव से भरना बहुत ज़रूरी है। इसके ऊपर भी मैंने एक डिटेल में बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं जिसकी प्लेलिस्ट मैं लिंक्स में डाल दूँगी। तो जब आप अपने आप को सेल्फ लव से भरते हैं तो आपको शक्ति मिलती है किसी भी तरह के चीज़ों को झेलने की और आगे बढ़ने की। तो आप अपने सेल्फ लव पे काम करिए, आप अपने ऊपर काम करिए ताकि आपको आगे बढ़ने में मदद मिले। तो कोई भी बुरी चीज़ हुई हो पास्ट में, वो हमें सीख देती है कुछ, और उस सीख को लेकर हमें आगे बढ़ना चाहिए। अगर आप अटके रहेंगे तो आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ प्रेजेंट में ख़राब हो रही है और आपका प्रेजेंट ख़राब हो रहा है तो आपका फ्यूचर भी ख़राब होगा। तो इन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आप प्रैक्टिकल स्टेप से आगे बढ़ने, आगे बढ़ सकते हैं। तो कैसे लगे आपको ये पॉइंट्स मुझे कमेंट करके बताइए, और आप कौन से पॉइंट्स यूज़ करते हैं आगे बढ़ने के लिए मुझे वो भी बताइए। तो इसी तरह के इंग्लिश कंटेंट के लिए मेरे ब्लॉग को विजिट करिए Mindsutra डॉट इन पर, जहाँ पर मेरा इंग्लिश पॉडकास्ट भी है। तो thank you so much for listening and I will see you in another video. Till then bye.